गैस ये एक बहुत ही प्यारा स्टॉक है मैजगोन डॉक शिप बिल्डिंग लिमिंटेड सारे ही स्टॉक्स के जैसा इसने भी मार्च में ही अपना मंतली टागेट होता है उसको हिट किया था जो किता 625 रुपे का और देख सकते हैं वहां से इसने पैसा डबल कर दिया है तो अगर आपने एक लाख यहां पर लगाए होते मार्च में तो अपरिल में जून तीन महीने में ही आपके पैसे डबल हो जाते है उस तरह का यह स्टॉक है देख लेते हैं इसके फंडामेंटल में ऐसा क्या है जो यह इतना जादा भाग रहा है लेकिन उससे पहले एक सिंपल देखने को मिल सकता है तो आप इसे क्या कर सकते हो अपने ट्रैकर में आड कर सकते हो और अभी फंडामेंटल देख लेते हैं अगर वहाँ पे सब कुछ सही है तो ट्रैकर में आड करने के लिए बिलकुल सही स्टॉक हो जाएगा इसका एन्वल नेट सेल्स देखेंगे तो इसमें कोविड का थोड़ा असर पड़ा था लेकिन वहां से सेंसेंसेंसी में सेल्स उपर जाती हुए दिख रही है वह बात करें अन्वल नेट प्रॉफिट की तो इसमें भी कंसिस्टेंटली उपर जाने का ट्रैंड चालू है पिछले साल से अगर इसे कंपेर करेंगे त रोसी 38.2 परसेंट तीन साल का रोसी भी उतना ही मतलब यह दोनों स्टैंडर्ड है ठीक है तो आगे भी आपको इतना ही रोसी बना हुआ दिखने को मिल सकता है रिटन उन इक्विटी 28.6 परसेंट बहुत अच्छा है प्रमोर्टर्स होल्डिंग गजब की है 84 परसेंट इस डेट इस कंपनी के ऊपर ना के बराबर जैसा कि मैंने कैंडल वाले चार्ट में बुला था पी रेशियो अगर आप देखेंगे तो यहां पे इसका पी इए है यहां पे इसका मीडियन है तो बहुत जादा यह ओवर प्राइजड है अभी एंट्री के लिए बिलकुल ही गल जाएगा कैश फ्लो में भी इंक्रीज है FII और DIA की होल्डिंग पब्लिक से अभी कम है तो यहां से जब यह स्टेक कम करेंगे तो आई होप कि यह स्टेक FII या फिर DIA के पास आए ताकि पब्लिक से जादा होल्डिंग इन दोनों के टोटल का हो तब यह बिगनर्स के यह नए इन्वेस्टर्स के लिए जादा सेफ होता है तो हम लोग वेट करेंगे ऐसे भी अभी इसमें इन्वेस्टमेंट का टाइम नहीं है और बहुत जादा ओवर प्राइस यह चल रहा है तो फंडमेंटल इसके देखने में बहुत बहुत ही जादा अच्छे हैं और टे